दोस्तों 9 फुट में कितने इंच होते हैं यह तो आप तभी समझ सकते हैं जब आपको पता हो कि 1 फुट में कितने इंच होते हैं। तो आइए पहले इसे समझिए, मगर पहले वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों अगर हम फुट और इंच के संबंध की बात करते हैं या फिर कह सकते हैं कि 1 फुट में कितने इंच होते हैं इस बारे में बात करें तो वह कुछ ऐसे हैं। 1 फुट बराबर 12 इंच या फिर कह सकते हैं कि 12 इंच बराबर 1 फुट। यानी दोस्तों अगर 1 फुट होता है तो उसमें 12 इंच होते हैं और इस बात का मतलब है कि 1 फुट के लंबाई के अंदर 12 इंच होते हैं। नंबर 2, 9 फुट में कितने इंच होते हैं? वैसे 1 फुट में तो 12 इंच होते ही हैं, मगर अब आपको यह पता होना चाहिए कि 9 फुट में कितने इंच होंगे। तो आइए पहले इसे समझें। अगर आप 9 फुट को इंच में बदलते हैं तो इसके लिए आपको 9 को 12 से गुना करना होगा, क्योंकि 1 फुट के अंदर 12 इंच होते हैं। क्योंकि ऐसा करने के बाद ही आप इसे इंच में बदल सकते हैं। तो आइए गुणा करते हुए समझते हैं कि 9 फुट में कितने इंच होंगे। 9 फुट इंटू 12 इंच यानी 108 इंच। यानी दोस्तों 9 फुट को जब 12 इंच के साथ गुणा किया जाता है तो 108 इंच आते हैं और इस बात का मतलब है कि 9 फुट के अंदर 108 इंच होते हैं। इस तरह से दोस्तों 1 फुट में 12 इंच हैं और 9 फुट में 108 इंच होते हैं। इस प्रकार अगर आपके पास 9 फुट की लंबाई है तो उसे इंच में 108 इंच के रूप में मापा जा सकता है। कुल मिलाकर बात यह है कि 9 फुट में 108 इंच होते हैं। अगर आज का ये वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।